नमस्कार दोस्तों दोस्तों सबसे पहले आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दो। दोस्तों बढ़ते हैं आगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। दोस्तों आज की वीडियो में पांच whatsapp की सीक्रेट सेटिंग बताऊंगा जो कि आपको बहुत यूजफुल होगी। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। दोस्तों फर्स्ट सेटिंग है मेरी। दोस्तों अभी मुझे अपने whatsapp group में एक लड़के ने मुझको ऐड किया और, और इतने सारे एसएमएस, वीडियोज, फोटोज, तो दोस्तों मैं उस चीज़ से हो गया परेशान। दोस्तों बहुत सारे एसएमएस आते हैं और जैसे नेट खोलते हो धड़ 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 एसएमएस आते रहते, तो उस चीज़ से हो जाते हो आप परेशान। तो दोस्तों परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों हम चलते हैं अपने whatsapp में। तो दोस्तों क्या करना है, अपने whatsapp में जाकर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, सेटिंग में जाएंगे, अकाउंट में जाएंगे, प्राइवेसी में जाने जाएंगे। तो दोस्तों क्या करना है, प्राइवेसी में जाके नीचे ग्रुप का ऑप्शन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो तीन ऑप्शन आएंगे इस पर, everyone, my contact, my contact accepted. तो दोस्तों क्या करना है, एवरीवन हर कोई आपको अपने ग्रुप में ऐड कर लेगा, my contact जो आपका कॉन्टैक्ट है वही आपको ग्रुप में ऐड कर पाएगा। थर्ड नंबर पर जो लिखा my contact accepted, इसका मतलब होता है इस पर आप क्लिक कर दो तो आपको ग्रुप में कोई भी ऐड नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों इस पर हम क्लिक कर देंगे तो आपको ग्रुप में कोई ऐड नहीं कर पाएगा। दोस्तों मेरा नेट चालू नहीं है, नेट चालू होने के बाद इस पर करेंगे क्लिक, तो दोस्तों तो दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ग्रुप में कोई भी ऐड नहीं कर पाएगा। अगर कोई बंदा आपको ग्रुप में ऐड कर दे, कर लेता है तो वो आपसे परमिशन लेगा कि प्लीज़ दोस्त यार मुझे अपने ग्रुप में ऐड करना है और अपने whatsapp की सेटिंग में जाकर परमिशन को अलाउ कर दीजिए। तो दोस्तों ये थी मेरी फर्स्ट सेटिंग। तो दोस्तों बढ़ते हैं सेकंड सेटिंग पर। सेटिंग पर दोस्तों इस सेटिंग को आप अपने मोबाइल में यूज करोगे तो आपका मोबाइल कुछ हद तक हैंग नहीं होगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों क्या होता है कि आपके whatsapp पर बहुत सारे एसएमएस आते हैं, आते हैं, आते हैं, आते जाते रहते हैं, तो आपके मोबाइल के whatsapp की मेमोरी फुल हो जाती है, तो उसी के कारण आपका मोबाइल हैंग करता है। तो दोस्तों क्या करते हैं, दोस्तों थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, सेटिंग में जाएंगे, तो यहाँ पे लिखा हुआ है डाटा एंड स्टोरेज यूसेज। तो दोस्तों इसका क्या मतलब होता है कि आपके whatsapp में कौन-कौन कितनी कितनी एमबी यूज कर रहा है। तो दोस्तों नीचे लिखा हुआ है स्टोरेज यूसेज। तो दोस्तों इस पर लिखा हुआ है कि ये मेरा स्टोरेज जो whatsapp की जो चैटिंग होती है इतनी एमबी यूज कर रही है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने मालूम पड़ जाएगा कि कौन कितनी एमबी खर्च कर रहा है। तो दोस्तों एक मैं आपको प्रूफ दिखा दूं, एक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फ्री अप स्पेस लिखा हुआ है नीचे, तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने मालूम पड़ जाएगा कि ये, ये MB photo, video, text, documents, इन सारों पे क्लिक हो जाएगा और इनको आप डिलीट कर सकते हो।
और आपका मोबाइल हैंग होने से बच जाएगा। तो दोस्तों आप इन सारी चैटिंग को आप डिलीट करो जल्दी से जल्दी और आपका मोबाइल हैंग होने से बच जाएगा और दोस्तों आपकी व्हाट्सएप की मेमोरी भी खाली हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी मेरी सेकंड सेटिंग और दोस्तों बढ़ते हैं तीसरी सेटिंग। और दोस्तों इस सेटिंग को आप ध्यान से देखना और आपकी ये बहुत बहुत काम आएगी। तो दोस्तों क्या होता है कि आपका मोबाइल आपकी फैमिली में चाहे कोई आपका फ्रेंड ले ले तो आपको डर लगता है कि कहीं या मेरे व्हाट्सएप में जाकर कहीं मेरी चैटिंग रीड ना कर ले। तो आपको बहुत सारी चैटिंग होती हैं, फ्रेंड व गर्लफ्रेंड फैमिली, तो आपको कहीं हद तक आपको डर लगता है कि कहीं ये मेरी चैटिंग पढ़ लेगा तो कहीं दिक्कत हो जाएगी। तो दोस्तों आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों मैं अपने व्हाट्सएप में जाता हूँ। तो दोस्तों क्या होता है कि आपके व्हाट्सएप में आप अपने बहुत सारे चैटिंग होती हैं तो उनको आप डिलीट करते हो। क्या करते हो, एक पर क्लिक करोगे थ्री डॉट पर, तो दोस्तों क्या तो दोस्तों क्या करोगे, हम किसी किसी एक अपने फ्रेंड को ले लेते हैं, जैसे मैंने लिया तो थ्री डॉट पर क्लिक करोगे, मोर पे जाओगे, क्लियर चैट पे करोगे। और दोस्तों क्या होता है कि आप एक साथ क्लिक करते हो, एक साथ क्लिक हो जाएगा तो दोस्तों क्या होता है, बहुत सारे सोचते हैं कि यार मेरी मेरी एक साथ चैटिंग डिलीट हो जाए, नंबर भी वही रहे और अंदर की चैटिंग डिलीट हो जाए। तो दोस्तों क्या करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग में जाना है, थर्ड नंबर पर लिख, सेकंड नंबर पर लो चैट, चैट पर क्लिक करना है, नीचे लिखा हुआ है चैट हिस्ट्री, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने चार ऑप्शन आ जाएंगे। नीचे थर्ड नंबर पर लिखा है क्लियर ऑल चैट, इसका मतलब होता है कि आपके जो व्हाट्सएप में बहुत सारे आपने चैटिंग की है, बहुत सारे नंबर हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके व्हाट्सएप की जितनी चैटिंग है वो सब डिलीट हो जाएंगी, लेकिन आपका जो नंबर है वो सब इसी पर रहेंगे। और दूसरे नंबर पर, दूसरे नंबर पर जो लिखा थर्ड और दोस्तों और, और फोर्थ नंबर पर जो लिखा हुआ है डिलीट ऑल चैट, इसका मतलब होता है आपके व्हाट्सएप में जितने भी कॉन्टैक्ट हैं वो सब की चैट डिलीट हो जाएगी और आपके कॉन्टैक्ट भी डिलीट हो जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये आपको थर्ड सेटिंग आपको बहुत काम आएगी। तो दोस्तों बढ़ते हैं फोर्थ सेटिंग पर।
तो दोस्तों बढ़ते हैं फोर्थ सेटिंग पर। दोस्तों क्या होता है कि आपके व्हाट्सएप पर कोई ग्रुप है और उस ग्रुप के मेंबर आप हो, तो ये सेटिंग आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों क्या होता है कि आपके व्हाट्सएप पर कोई ग्रुप है और उस ग्रुप में बहुत सारे मेंबर ऐड हैं और वो मेंबर आप उस ग्रुप में बहुत सारी पोस्ट करते हैं, गंदे गंदे एसएमएस करते हैं, गंदे गंदे पोस्ट करते हैं, वीडियोज करते हैं, तो उस चीज़ से हम लोगों को बहुत दिक्कत होती है, परेशानी होती है। तो दोस्तों उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, दोस्तों अपनी व्हाट्सएप में जाना है। दोस्तों आपका कोई आपका ग्रुप है तो उसमें ग्रुप में जाना है। ग्रुप में जाने के बाद ग्रुप ऊपर जो ग्रुप है उस पर क्लिक करेंगे।
तो दोस्तों नीचे लिखा हुआ है ग्रुप सेटिंग, इसको क्या करना है, इस पर क्लिक करने के बाद नीचे लिखा हुआ है सेंड मैसेज, इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर लिखा हुआ है ऑल पार्टिसिपेंट। तो इसका क्या मतलब है, ग्रुप में बहुत सारे कोई भी एसएमएस कर देगा जिस ग्रुप में बंदे ऐड हैं। तो दोस्तों उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, ओनली एडमिन, ओनली एडमिन मतलब इस ग्रुप में मैं एड ग्रुप का एडमिन हूँ तो इस ग्रुप में मैं ही एसएमएस करूँगा। तो इस पर आप क्लिक कर, कर लेना तो आपको इस गंदे गंदे वीडियोज पोस्ट से आपको बचने की, तो उस तो इस पर क्लिक करना, आपको इस गंदे गंदे एसएमएस से आप बच सकते हो। तो इस ग्रुप में कोई भी एसएमएस नहीं करेगा सिवाय आपके। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये फोर्थ सेटिंग मेरी पसंद आई होगी। तो दोस्तों बढ़ते हैं लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग के बारे में। इस सेटिंग को मेरी, तो दोस्तों इस सेटिंग को आप मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इस सेटिंग को आप ध्यान से देखना, आपके बहुत काम आएगी। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों क्या होता है कि आपका मोबाइल या आपकी फैम, आपका मोबाइल कोई ले ले आपकी फैमिली में या आप, आपका फ्रेंड, तो जैसे उसमें नेट ऑन करता है तो उस आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आते हैं। जाहिर सी बात है नेट ऑन करेंगे तो उसमें बहुत सारी एप्लीकेशन होती हैं, चैटिंग एप्लीकेशन होती हैं, तो उसमें बहुत सारे नोटिफिकेशन आते हैं। तो उसमें नोटिफिकेशन में आपके ऊपर नोटिफिकेशन में क्या-क्या लिखा हुआ है, फ़ोटोज़ के साथ, नेम के साथ, वो सब आपकी नोटिफिकेशन में ऑन नोटिफिकेशन में शो होता है। तो दोस्तों उस चीज़ से आपको परेशानी हो सकती है, तो दोस्तों इस चीज़ से आप बच सकते हो। तो दोस्तों क्या करना है, अपने व्हाट्सएप में जाना है। व्हाट्सएप में जाने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद अकाउंट में जाएंगे। अकाउंट में जाने के बाद प्राइवेसी में जाएंगे। तो दोस्तों ध्यान से देखना, नीचे स्क्रॉल करने के बाद फिंगरप्रिंट लॉक आ रहा है। तो दोस्तों ये फिंगरप्रिंट लॉक उसी मोबाइल में आएगा जिस मोबाइल में फिंगरप्रिंट का ऑप्शन है। तो दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे फिंगरप्रिंट पे, यहाँ पर मेरी इसको ऑफ <clears throat> यहाँ पर मेरी परमिशन को ऑन करना है। फिंगरप्रिंट मांगा, फिंगरप्रिंट लगा दिया मैंने, ऑन हो गया। तो दोस्तों ऑन होने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने हो गए। <clears throat> तो दोस्तों लिखा हुआ है अनलॉक विथ फिंगरप्रिंट, ये मैंने यहाँ से ऑन किया। तो दोस्तों नीचे लिखा हुआ है शो कॉन्टैक्ट इन नोटिफिकेशन। दोस्तों इस, इसका क्या मतलब होता है, जो मैंने आपको बताया कि ऊपर नोटिफिकेशन शो होती है फ़ोटोज के साथ, नेम के साथ और एसएमएस में क्या लिखा हुआ है, उस चीज़ के बारे में आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों क्या करना है, इस परमिशन को आपको ऑफ कर देना है। तो जितने भी आपके मोबाइल में, व्हाट्सएप में जितने भी नोटिफिकेशन आएंगे वो नोटिफिकेशन शो नहीं होंगे। तो दोस्तों ये सेटिंग आप अपने मोबाइल में यूज करो और अपने फ्रेंड को बताओ। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो, I hope, उम्मीद करता हूँ ये मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी। तो दोस्तों अपने फ्रेंड में इसको शेयर कर दो, अपनी फैमिली में शेयर कर दो। तो दोस्तों मिलते हैं इससे भी खतरनाक वीडियो के अगले पार्ट में।